उमरिया जिले की कोतवाली थाने के बिलासपुर चौकी शेत्र में जैतपुरी निवासी आठ वर्षी है साहिल पिता सोनिलाल यादब को जहरीले स्तर्प ने डस लिया बच्चे को जिला अस्पताल लाया गया जहां प्चार के दोरान उसकी मौत होई अस्पताल चौकी के अनुसार मंगलवार सुभा वह सो रहा था सुभा करीब साथ बची अचानक घर में घुसे जहरीले साप ने डसा था परिजनों ने साप को भागते देखा बच्चे के बाएंपैर के अंगुठे में सर्प दंश के निशान थे प्रक्रण में मर्ग कायम किया गया